दोस्तो अगर आप हमारे चानल से जुड़ना चाहते हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाईए और कोई लेटेस्ट इन्फोमिशन मिस ना हो उसके लिए घंटे को दबाईए तो दोस्तो आज की वीडियो है आपने देखा होगा कि कुछ जो लोग है वो जब बर्ट के शिकार पर जाते हैं तो वो डॉक्स को भी लेके जाते तो वो पॉइंट करते हैं अपनी स्मेलिंग अबेलिटी की वज़े से तो पॉइंट करते हैं एक पर्टिकुलर डारेक्शन में जहां पर उन्हें वो गंद आ रही होती है तो और यह रिट्रीवर मतलब जो पॉइंटर होता है वो रिट्रीवर भी होता है रिट्रीवर मतलब शिकार होने के बाद वह अपने आता है दूल कलर में आता है यह मतलब या तो डाइक ब्लू कलर होगा टाइक डाग मतलब आँखों का टाग ड्लू होगा और शर्इा में जो कलर है वो रस्त कलर ज़ particular दाक होगा या ज़्यादर लाइंट ootta इसी में की वह पर्सनालेटी यह बहुत ओनने आश्धिक एंशी करने के लिए energy level बहुत ही जादा active born hunter है मता बहुत बहुत बॉन hunting डॉंग है बड़ अब hunting नहीं होती तो पहले के मुकाबले अब यह dog shows में जादा यूज हो दें क्योंकि इनकी agility की वजह से और बहुत ही जादा इन वजहों से भी बच्चों के साथ इनका behavior अच्छा है कोई supervision की जरुरत नहीं है तो यह बहुत बड़ीया बात है दूसरे dogs का साथ देखिए supervision की जरुरत है shedding seasonal होती है grooming occasional होती है और हमने हमेशा कहा है अपने चानल पर कि grooming वह मालिक पर dependent होती है वो इसको ज्यादा बड़े बाल रखना चाहें ज्यादा कम बाल रखना चाहें वह मालिक पर डिपेंड होता है अनके day-to-day work पे अब training बहुत जैसे बहुत अच्छे से करता है बहुत इगर होता है ट्रेनिंग को करने के लिए इस वीडियो में आपको जादा नहीं लग रहा होगा क्योंकि यह स्लीप ही है इस वज़े से अब यह बताते हैं इनकी हाइट क्या होती है इस पाउंड का होता है लाइफ एक्सपेक्टेंसी बारा से चौदा साल के उमर तक जीते हैं जो एवरेज के करीब है तो सही माने जाती है और भौकते हैं जब जरुरी होता है तो दोस्तों अब बात करते हैं इनकी कि जो अमेरिकन कैनल क्लब ने दी है वो है 31st पोजीशन पोजीशन जो है 3-1 अब बात करते हैं इनकी हिस्ट्री के जो 1960 से शूरू हुई तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो अमेजन फाक्स और वीजल इस थांक यू फार वाचिंग इस वीडियो को लाइक करिये शेर करिय और प्लीज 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 सब्सक्राइब करिये हमारा चैनल अनिमल चैनल हिंदी